नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल Exam Learner में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यानी कि यूपीपीएससी के द्वारा आयोजित एलटी ग्रेड भर्ती परीक्षा के लिए सामान्य अध्ययन का प्रैक्टिस सेट दसवां हल करेंगे। इसके पहले नौ प्रैक्टिस सेट हल कराया जा चुका है, तो जो लोग नहीं देखे हैं चैनल के प्ले लिस्ट में जाके आप वहां से सभी वीडियो को देख सकते हैं। साथ में यूपी स्पेशल सामान्य अध्ययन का भी वीडियो आपको वहाँ पर मिल जाएगा। तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। तो आइए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित शासकों में से किसने हर्षवर्धन को पराजित किया था? चार विकल्प दिया गया, इसमें आपको बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो डी ऑप्शन यहाँ पे सही होगा, पुलकेशिन द्वितीय। पुलकेशिन द्वितीय ने चालुक्य वंश का यह जो है शक्तिशाली राजा था और हर्षवर्धन तथा पुलकेशिन द्वितीय दोनों के राज्य की सीमा नर्मदा नदी थी। दोनों ही शासक अपने राज्य के विस्तार की महत्वाकांक्षा रखते थे और इसके बाद दोनों के मध्य जो है नर्मदा नदी के तट पर युद्ध हुआ, जिसमें हर्षवर्धन की पराजय हुई। इस युद्ध के विषय में दो प्रमाण मिलते हैं, एक तो पुलकेशिन द्वितीय का ऐहोल अभिलेख और दूसरा मिलता है ह्वेनसांग का यात्रा विवरण, जिसमें उसने पुलकेशिन द्वितीय को मोहोल च अर्थात महाराष्ट्र का शासक बताया है। तो डी ऑप्शन यहाँ सही होगा, पुलकेशिन द्वितीय। और दूसरा प्रश्न है, सीयूकी नामक यात्रा विवरण निम्नलिखित में से किससे जुड़ा हुआ है? तो ये ह्वेनसांग से जुड़ा है। डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। ह्वेनसांग का भ्रमण यानी कि यात्रा वृत्तांत सीयूकी नाम से प्रसिद्ध है। वह हर्षवर्धन के शासनकाल में यानी कि छः सौ उनतीस ईस्वी में भारत पर भारत भ्रमण पर वह आया था। तो ये पूछा जाता है प्रश्न कि ह्वेनसांग किसके शासनकाल में भारत आया था? तो हर्षवर्धन के। तीसरा प्रश्न है, जैन तीर्थंकर पार्श्वनाथ निम्नलिखित स्थानों में से मुख्यतः किससे संबंधित थे? तो वाराणसी, ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। पार्श्वनाथ ये तेईसवें जैन तीर्थंकर थे और यहाँ पे जो है इनका जन्म वाराणसी के राजा अश्वसेन के यहाँ हुआ था। इनकी माता का नाम वामा देवी था और इनका चिन्ह था सर्प। चौथा प्रश्न है, गांधी जी ने करो या मरो का नारा किस आंदोलन के समय दिया था? तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही होगा, भारत छोड़ो आंदोलन के समय। भारत छोड़ो आंदोलन 1942 ईस्वी के समय जो है करो या मरो का नारा 8 अगस्त 1942 को गांधी जी के भारत छोड़ो आंदोलन प्रस्ताव को कांग्रेस कार्य समिति ने स्वीकार कर लिया था और इस आंदोलन की शुरुआत बम्बई के ग्वालिया टैंक मैदान से हुआ था। तो भारत छोड़ो आंदोलन के समय ही गांधी जी ने करो या मरो का नारा दिया था। पांचवा प्रश्न है, शिवाजी का छत्रपति के रूप में औपचारिक राज्याभिषेक कहाँ पर हुआ था?
तो रायगढ़ में। सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। शिवाजी का छत्रपति के रूप में औपचारिक राज्याभिषेक 1674 में रायगढ़ में हुआ था और काशी के पंडित गंगा भट्ट किसके द्वारा? तो गंगा भट्ट ने उनका राज्याभिषेक किया था। छठवां प्रश्न, दिल्ली के पुराना किला के वर्तमान स्वरूप का निर्माण निम्नलिखित में से किसने करवाया था? तो शेर शाह सूरी ने। ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। दिल्ली के पुराना किला के वर्तमान स्वरूप का निर्माण शेर शाह सूरी ने अपने शासनकाल यानी कि 1540 से 45 ईस्वी के बीच करवाया था और यह किला नई दिल्ली में यमुना नदी के किनारे स्थित प्राचीन दीन पनाह नगर का आंतरिक यह किला है। सातवां प्रश्न है, भारतीय राज्यों पर अंग्रेजी प्रभुत्व स्थापित करने के लिए किसने प्रशासन में सहायक संधि प्रणाली की सूत्रपात किया था? तो लॉर्ड वेलेजली ने। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। लॉर्ड वेलेजली ये प्रथम अंग्रेज था जिसने भारतीय राज्यों को अंग्रेजी राजनीतिक परिधि में लाने के लिए सहायक संधि प्रणाली का सूत्रपात किया और डूप्ले प्रथम यूरोपीय था। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पे यदि यूरोपीय पूछा जाए तो डूप्ले होगा। डूप्ले प्रथम यूरोपीय था जिसने भारत में सहायक संधि की नीति का अनुसरण किया था तथा अपनी सेना व भारतीय राजाओं को किराए पर दी थी। तो यदि अंग्रेज पूछा जाए तो लॉर्ड वेलेजली होगा, यदि यूरोपीय पूछा जाए तो हो जाएगा डूप्ले। तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही होगा। आठवां प्रश्न है, बक्सर की लड़ाई के समय बंगाल का नवाब कौन था? तो वह था मीर जाफर। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। बक्सर के युद्ध के समय बंगाल का नवाब मीर जाफर था और बक्सर का युद्ध मीर कासिम, अवध के नवाब एवं मुगल सम्राट की सम्मिलित सेना तथा अंग्रेजों के मध्य 22 अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी को हुआ था, जिसमें अंग्रेजों की विजय हुई थी। और प्लासी के युद्ध ने बंगाल में, जबकि बक्सर के युद्ध ने उत्तर भारत में अंग्रेजों की शक्ति को वह सुदृढ़ कर दिया था। नौवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन poverty and un British rule in India के लेखक हैं? तो वह दादा भाई नौरोजी। डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा और इनको grand old man of India के नाम से भी जाना जाता है। दसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने नील की खेती के संबंध में चंपारण में महात्मा गांधी को आमंत्रित किया था? तो वह थे राजकुमार शुक्ल। सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। और इन्होंने आमंत्रित किया था कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन जो कि 1916 में हुआ था, वहीं पर जाकर के इन्होंने गांधी जी को आमंत्रित किया था। यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा। ग्यारहवां प्रश्न है, भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान स्थित है?
तो कानपुर में है यह, सी विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। और अगला प्रश्न है, विशेष आर्थिक क्षेत्र यानी कि स्पेशल इकोनॉमिक जोन जिसे सेज कहा जाता है, ये नीति घोषित की गई थी कब? तो अप्रैल 2000 में। ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। प्रभावी आयात निर्यात नीति में जो है निर्यात हेतु अंतर्राष्ट्रीय स्तर का प्रतिस्पर्धी वातावरण सृजन के उद्देश्य से देश में 1 अप्रैल सन 2000 को पहली बार विशेष आर्थिक क्षेत्र यानी कि सेज नीति घोषित की गई थी। तो यहाँ पे ये ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों, Unacademy पे अभी मेगा सब्सक्रिप्शन ऑफर चल रहा है। यदि आप यूपीपीएससी और यूपी ट्रिपल एस एग्जाम की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप Unacademy लर्निंग प्लेटफॉर्म ऐप से जुड़ के अपनी तैयारी को बेहतर तरीके से कर सकते हैं और आप आसानी से एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं। और बारह मंथ का सब्सक्रिप्शन पे दो मंथ का फ्री सब्सक्रिप्शन दिया जा रहा है और चौबीस मंथ यानी कि दो साल के सब्सक्रिप्शन पे आपको तीन मंथ का फ्री सब्सक्रिप्शन दिया जा रहा है। ये ऑफर बीस से चौबीस दिसंबर तक के लिए जो है वैलिड है। तो यदि आप Unacademy से जुड़ना चाहते हैं तो या अभी आपके लिए जो है बहुत ही अच्छा मौका है, आप जुड़ सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दिया गया है, वहाँ से जाके आप डिटेल जो है चेक कर सकते हैं। अगला जो प्रश्न है आपका, भारतीय संविधान का अभिभावकत्व निहित है किसमें? तो यह है सर्वोच्च न्यायालय। सी विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। भारतीय संविधान का अभिभावकत्व जो है सर्वोच्च न्यायालय में निहित है और संविधान के अनुच्छेद देखा जाए 132, 133 और 228 में संविधान की व्याख्या करने का अंतिम अधिकार सर्वोच्च न्यायालय को दिया गया है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत के संविधान द्वारा प्रदत्त छह मूल अधिकारों में से नहीं है? तो इसमें बी ऑप्शन जो दिया गया विरोध का अधिकार, ये जो है सही हो जाएगा। भारत के संविधान द्वारा प्रदत्त छह मूल अधिकारों के अंतर्गत विरोध का अधिकार ये शामिल नहीं है। अन्य मूल अधिकारों के अंतर्गत जैसे समानता का अधिकार है, शोषण के विरुद्ध अधिकार है, धर्म की स्वतंत्रता है, तो कुल छह मूल अधिकार है, विरोध का अधिकार इसमें नहीं है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में से किसे मूल अधिकारों का संरक्षक समझा जाता है? तो वह न्यायपालिका को। सी विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। सोलहवां क्वेश्चन आपका, संपत्ति के मौलिक अधिकार को कब समाप्त किया गया? तो ये हुआ था 1978 में चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। ये विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। और इसमें जो है आपको पता होगा कि संविधान के चौवालीसवें संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ अठहत्तर के द्वारा संपत्ति के मूल अधिकार को समाप्त करके इसे आर्टिकल 300 ए में एक विधिक अधिकार के तहत इसे रखा गया। पहले जो मौलिक अधिकारों की संख्या सात थी, लेकिन जब इसे हटाया गया तो अब मौलिक अधिकारों की संख्या छः है। कब हटाया गया था? तो उन्नीस सौ अठहत्तर में चौवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा। अगला प्रश्न है, भारत में महिला समृद्धि योजना शुरू की गई थी कब?
तो उन्नीस सौ तिरानवे में शुरू हुआ था। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। दो अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को ये शुरू किया गया था। अगला प्रश्न, भारत में अक्षय पात्र फाउंडेशन संबंधित है किससे? तो प्राथमिक विद्यालयों के विद्यार्थियों को मध्यान्ह भोजन यानी कि एमडीएम से संबंधित है। अक्षय पात्र फाउंडेशन भारत का एक गैर सरकारी संगठन यानी कि एनजीओ है, जिसकी स्थापना सन दो हज़ार दो हज़ार में बेंगलुरु यानी कि कर्नाटक में हुई थी और ये संस्था स्कूली छात्रों को निःशुल्क मध्यान्ह भोजन उपलब्ध कराती है। उन्नीसवां प्रश्न, सदाबहार क्रांति भारत में कृषि उत्पादन बढ़ाने के लिए प्रयोग में लाई गई। तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही हुआ, एम एस स्वामीनाथन के द्वारा। सदाबहार क्रांति के भारत में प्रणेता एम एस स्वामीनाथन है और डॉक्टर स्वामीनाथन ने हरित क्रांति के बाद भारत में सदाबहार क्रांति की आवश्यकता पर बल दिया है और डॉक्टर स्वामीनाथन ने जो है खाद्य सुरक्षा के लिए सामाजिक, आर्थिक और पारिस्थितिक सहित विभिन्न आयामों पर विशेष ध्यान देने की बात इन्होंने की है और सदाबहार क्रांति कृषि के समग्र विकास से यह संबंधित है। तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। बीसवां प्रश्न, भारत में आर्थिक सर्वेक्षण प्रकाशित किया जाता है किसके द्वारा? तो वित्त मंत्रालय के द्वारा। ये विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। आर्थिक समीक्षा वित्त मंत्रालय के द्वारा तैयार की जाती है। इसे प्रत्येक वर्ष वार्षिक बजट से पहले भारत के वित्त मंत्री द्वारा संसद में रखा जाता है, जिसमें देश के विगत वर्ष की आर्थिक स्थिति की समीक्षा की जाती है। इक्कीसवां प्रश्न देखते हैं कि भारत की निम्न झीलों में से कौन असम में अवस्थित है? तो इसमें आप देखेंगे चपनाला झील, यह असम में है और असम की अन्य झीलों देखा जाए तो उसमें चंदूबी झील है, हाफलांग झील है और चपनाला झील तो असम में है ही। डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। बाईसवां प्रश्न, अंतर्राष्ट्रीय टाइगर दिवस मनाया जाता है कब? तो उनतीस जुलाई को। बी विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। प्रत्येक वर्ष उनतीस जुलाई को बाघ दिवस यानी कि टाइगर दिवस के रूप में मनाया जाता है। तेईसवां प्रश्न है, भारत का राष्ट्रीय जैविक उद्यान यानी कि नेशनल जियोलॉजिकल पार्क ये कहाँ पे है? तो ये आपका है नई दिल्ली में। सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि निम्न में से किस वर्ष भारत सरकार द्वारा केंद्रीय गंगा प्राधिकरण का गठन किया गया? तो उन्नीस सौ पचासी में। सी विकल्प यहाँ पे सही है। केंद्रीय गंगा प्राधिकरण का गठन तत्कालीन प्रधानमंत्री राजीव गांधी की अध्यक्षता में फरवरी उन्नीस सौ पचासी में किया गया था और सितंबर उन्नीस सौ पंचानवे में इसका नाम बदल करके राष्ट्रीय नदी संरक्षण प्राधिकरण यानी कि एन आर सी ए कर दिया गया। तो सी ऑप्शन सही होगा यहाँ। पच्चीसवां प्रश्न है, राष्ट्रीय जनसंख्या नीति दो हज़ार के लक्ष्य को संशोधित करते हुए जनसंख्या को स्थिर स्थिति कब तक लाना होगा?
तो 2070 तक। ये विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। और छब्बीसवां प्रश्न है, भारत में दशक यानी कि 2001 से 11 में जनसंख्या की वृद्धि थी तो वो सत्रह दशमलव सात प्रतिशत, ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। यदि देखा जाए जनगणना 2011 के अंतिम आंकड़ों के अनुसार तो 2001 से 2011 के बीच जो दशकीय वृद्धि थी भारत की सत्रह दशमलव सात प्रतिशत, यानी कि ये ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति कौन सी है? तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाएगा, गोंड जनजाति। 2011 की जनगणना के बाद गोंड जनजाति जो है ये उत्तर प्रदेश की सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति है और इसके पहले 2001 की जो जनगणना हुई थी उसमें थारू जनजाति जो है सर्वाधिक, यानी कि सबसे ज़्यादा संख्या थारू जनजाति की थी 2001 की जनगणना के अनुसार। लेकिन 2011 की जनगणना जब हुई और इसमें जो है 10 अन्य जातियों को अनुसूचित जनजाति यानी कि एसटी में शामिल जब किया गया 2003 में, 2003 में शामिल किया गया था, उसके बाद गोंड जनजाति की जो है संख्या सर्वाधिक हो गई। अगला जो प्रश्न है, किसानों हेतु किसान क्रेडिट कार्ड यानी कि केसीसी योजना लागू की गई कब? तो उन्नीस सौ अंठानवे निन्यानवे में लागू हुआ था ये, ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। उनतीसवां प्रश्न है, मुख्य बैंकों यानी कि चौदह मुख्य बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? तो यह हुआ था 19 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। और अगला प्रश्न है, निम्नलिखित युक्तियों में से किसको मोटर गाड़ियों के इंजन को ठंडा करने के लिए प्रयोग में लाया जाता है? तो है रेडिएटर। सी विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। रेडी-, रेडिएटर ये मोटर गाड़ियों के इंजन को ठंडा करने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। पॉलीग्राफ जो दिया गया ये झूठ, झूठ का पता लगाने वाला यंत्र है। टरबाइन के द्वारा वह बहते हुए द्रव की गतिज ऊर्जा का घूर्णन ऊर्जा में परिवर्तित करके यांत्रिक कार्य प्राप्त किया जाता है। और क्वाड्रेंट जो दिया गया तो ये नौ संचालन तथा खगोल विज्ञान में ऊंचाई और कोणों को मापने वाला यह यंत्र है क्वाड्रेंट। तो सी विकल्प यहाँ पे सही होगा, रेडिएटर। तो दोस्तों ये था आपका उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यानी कि यूपीपीएससी के द्वारा आयोजित होने वाला एग्जाम एलटी ग्रेड। तो एलटी ग्रेड के लिए सामान्य अध्ययन का ये दसवां प्रैक्टिस सेट था। इसके पहले नौ प्रैक्टिस सेट अपलोड कर दिए गए हैं। जो लोग नहीं देखे हैं चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप वहाँ से सभी वीडियो को देख सकते हैं। तो वीडियो यदि अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
दोस्तों Unacademy पे U P P S C R O R O mains का बैच कोर्स जो है शुरू कर दिया गया पेपर सेकेंड और थर्ड के लिए, जिसमें हिंदी आलेखन, सामान्य हिंदी और हिंदी निबंध की जो है तैयारी कराई जाएगी आपको। कोर्स का ड्यूरेशन तीन मंथ है और लैंग्वेज जो है हिंदी है। ये बैच आपका बाईस दिसंबर से शुरू हो रहा है, तो जो लोग जो है U P P S C R O R mains batch से जो है जुड़ना चाहते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दिया गया, वहाँ से जाके आप चेक कर सकते हैं, या फिर आप Unacademy लर्निंग ऐप जो है डाउनलोड करके वहाँ से सीधे जो है आप जुड़ सकते हैं। तो नीचे जो है आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दिया गया और हमारा रेफरल कोड आप यूज करेंगे Exam Learner, तो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट भी वहाँ पे मिल जाएगा।